कुछ अद्भुत सा। जुलू भाषा में कहें तो iSimangaliso दक्षिण अफ्रीका के इस वेटलैंड पार्क के लिए बिल्कुल सही नाम है। समृद्ध जैव विविधता के चलते इसे यूनेस्को की विश्व धरोहरों में जगह मिली है। यहाँ की एक और खासियत है, यह अफ्रीका की आखिरी जगह है जहाँ दुनिया के सबसे बड़े समुद्री कछुए द लेदरबैक अंडे देने आते हैं। इस लुप्तप्राय प्रजाति का दशकों से संरक्षण हो रहा है, फिर भी इनकी संख्या नहीं बढ़ रही, लेकिन क्यों, यही जानने रिसर्चर यहाँ पहुँचे हैं।
The research that we've done so far has indicated that the nesting beaches here are incredibly well protected and that the habitat is very good.
अब तक हमने जो शोध किया है उससे यही समझ आया है कि यहाँ अंडे रखने के लिए समुद्री तट बहुत अच्छी तरह संरक्षित हैं और यहाँ अंडे से बच्चे निकलने की दर भी बहुत ऊँची है।
We get very high hatching success. So it suggests to us that it's not on the beaches where the problems are.
तो इससे पता चलता है कि समस्या समुद्र तटों में नहीं है।
हर साल नवंबर की शुरुआत में लगभग 70 लेदरबैक कछुए समुद्र के तट पर घोंसला बनाने आते हैं। सूर्यास्त के बाद Ronel Nel और उनकी टीम ने इन्हें खोजकर इनके कई तरह की माप और जैविक नमूने लिए। इन कछुओं का भार 600 किलो से भी ज्यादा हो सकता है और कुछ के कवच तो दो मीटर तक लंबे हो सकते हैं। जीव विज्ञानियों ने उनमें एक सैटेलाइट टैग भी लगा दिया, जिससे उन्हें उनकी जिंदगी के बारे में जानने को मिलेगा।
It will tell us whether she's going to a good foraging ground or whether she's actually interacting with threats such as fisheries, or whether she ends up in a part of the ocean which has got a huge amount of pollution.
यह हमें बताएगा कि क्या मादा कछुआ किसी अच्छी चारागाह में जा रही है या क्या उसे मछली पालन जैसी चीज़ों से खतरा है या क्या वो समुद्र के उस हिस्से में पहुँच जाती है जहाँ पर भारी प्रदूषण है। तो हमें सटीक ढंग से पता चलेगा कि वो कहाँ और किस हालत में है, कैसा बर्ताव कर रही है और किस तरह के खतरों का सामना कर रही है।
So we will know in real time where she is, what condition she's at, how she behaves, and what the threats are that she's facing.
अवैध शिकार और बसेरे खत्म होने के अलावा कुछ कम गंभीर खतरे भी समस्या पैदा कर रहे हैं। आमतौर पर कछुए समंदर में फेंके गए बेकार जालों में फंस जाते हैं। अगर वे इनसे खुद को छुड़ा ना सकें तो मर भी जाते हैं। एक और समस्या है प्लास्टिक कचरा। समुद्री कछुए केकड़े, शैवाल और जेलीफिश को खाकर जीते हैं और प्लास्टिक की थैलियां या तैरता माइक्रोप्लास्टिक भी उन्हें खाने जैसा ही लगता है। प्लास्टिक उनके शरीर में जाने पर उनके अंगों को नुकसान पहुंचा सकता है और भूख से उनकी मौत हो सकती है। जमीन पर लेदरबैक समुद्री कछुओं को बचाने के लिए प्रशासन ने कुछ स्थानीय लोगों को टर्टल मॉनिटर के तौर पर भी नियुक्त किया है। वे अंडे देने के मौसम में तटों की निगरानी करते हैं, उनके घोंसलों की निशानदेही करते हैं और कछुओं की माप भी लेते हैं। इस काम से स्थानीय समुदायों को भी फायदा हुआ है।
Uma ngabe mhlampe njengofudu olubaluleke kangaka lubalulekile ukuvikela ngoba uma ngabe siluvikela singaluvikela through i-generation ezayo ikhone nayo ukuthi uma ngabe siluvikelile ikhule iphinde ikwazi ukulubona iphinde futhi ibanikezele amathuba bakhone ukuphila.
कछुओं, उनके घोंसलों और उनके अंडों की रक्षा करें तो पर्यटक उन्हें देखने के लिए आते रहेंगे। इन समुद्री जीवों की देखभाल हमारे समुदाय और उसकी भावी पीढ़ियों के लिए पर्यटन के जरिए कमाई सुनिश्चित करने में मदद कर सकती है।
यहाँ पर वैज्ञानिक पिछले 20 साल से भी ज्यादा समय से लेदरबैक कछुओं में सैटेलाइट टैग लगा रहे हैं, लेकिन इस नए टैग से रिसर्चर दक्षिण अफ्रीका के तटीय इलाके में कछुओं की गतिविधियों की ज्यादा सटीक निगरानी कर पाएँगे। आंकड़ों के मुताबिक ये कछुए 7000 किलोमीटर दूर उत्तर में मध्य अंगोला तक चले जाते हैं। ये बात उनके संरक्षण को और चुनौतीपूर्ण बनाती है।
Is extremely migratory.
चूँकि ये प्रजाति अत्यंत प्रवासी किस्म की है, ऐसे में राष्ट्रीय सरकार के तौर पर हमारी ज़िम्मेदारी संरक्षण प्रबंधन और बचाव की दिशा में हो रहे प्रयासों में समन्वय करना है, ताकि राष्ट्रीय सीमाओं के परे भी इन प्रजातियों के लगातार संरक्षण को बढ़ावा दिया जा सके।
Um, our responsibility as a national government is to coordinate the efforts that um, work towards conservation management and protection that can facilitate consistent protection of the species across national borders. And um, then under this project, uh, we are trying to establish that the best possible science is being used to identify both critical sites for um, um, the species, whether it's foraging, nesting, or migration, but also to assist our regional partners in uh, identifying these areas.
इस परियोजना में हमारी कोशिश है कि इस प्रजाति के लिए महत्वपूर्ण जगहों जैसे चारागाह, घोंसले या प्रवास की जगहों की सर्वोत्तम वैज्ञानिक तरीकों से पहचान करें और ऐसे इलाकों को पहचानने में अपने क्षेत्रीय सहयोगियों की मदद करें।
इन विशाल जानवरों की टैगिंग के अलावा रिसर्चर उनके खून के सैंपल भी लेते हैं ताकि उनकी आनुवांशिकी को बेहतर ढंग से समझ सकें। इससे इनकी आबादी के सामान्य स्वास्थ्य की बेहतर जानकारी मिल सकती है। शोधकर्ताओं को आशा है कि अलग-अलग जानकारियों को एक साथ रखकर देखने से पता चलेगा कि संरक्षण के कदमों में कहाँ सुधार हो सकता है।
Every time that I see a leatherback, it is like looking back into evolutionary time.
जब भी मैं लेदरबैक को देखती हूँ तो लगता है कि जीव जंतुओं के शुरुआती विकास के दौर में चली गई हूँ।
I mean, they, they are 65 million years old and they've been doing this ritual ever since.
मेरा मतलब वे साढ़े छह करोड़ साल पुराने हैं और तभी से वे ऐसा करते आ रहे हैं।
And the reality is that they are still, or now they are critically endangered species.
और अब सच्चाई यह है कि वे अत्यधिक लुप्तप्राय श्रेणी में हैं।
So my hope for them is to actually, that we can make a difference in the conservation, that these numbers would recover and that we actually have a much larger population and that everybody should be experiencing this uh, wonderful event.
इसलिए उन्हें लेकर मुझे आशा है कि हम उनके संरक्षण को बेहतर कर उनकी संख्या को दोबारा बढ़ा सकते हैं। उम्मीद है कि उनकी आबादी बढ़ेगी और सभी इसके गवाह बन सकेंगे।
टीम का शोध अच्छे नतीजे दे रहा है। साल 2019 में सरकार ने कई नए समुद्री संरक्षण इलाकों की निशानदेही की और इसीमांगालीसो वेटलैंड पार्क और समुद्र के संरक्षित इलाकों को काफी बढ़ाया। नए टैग से वैज्ञानिक यह साबित कर सके कि लेदरबैक कछुए सिर्फ तटीय रेखा के नजदीक नहीं रहते, बल्कि लंबी समुद्री यात्राएँ भी करते हैं।